Hey hello friends, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। आज के इस tarot card reading में हम जानेंगे फिर से एक बार आपके पर्सन की current feelings क्या है, क्या सोच रहे हैं वो इस वक्त, उनके करंट एनर्जी चेकआउट करेंगे और जानेंगे कि इस रिश्ते में वो क्या चाहते हैं और नेक्स्ट एक्शन उनकी तरफ से क्या हो सकता है, जानने की कोशिश करेंगे। आपको अपने पार्टनर को याद करना है और रीडिंग सिंगल्स भी देख सकते हैं, मैरिड भी देख सकते हैं, मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए देख सकते हैं। टाइमलेस रीडिंग है, यानी कि कभी भी वीडियो आप देख सकते हैं, जब भी आपकी स्क्रीन के ऊपर ये वीडियो आएगा आपकी सिचुएशन के साथ शायद ये मैच कर सकता है। तो ये general reading है, यानी कि सभी राशियों के लिए रीडिंग है। तो चलिए पॉजिटिविटी के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं। आपको जो भी सवाल आपके मन में है वो मन में लाइए, उसके ऊपर फोकस कीजिए और अपने पार्टनर के ऊपर भी फोकस कीजिए ताकि आपको उस सवालों के जवाब मिल सके। एंजल्स प्लीज गाइड करें, एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज गाइड करें। जो भी व्यूअर्स इस वक्त जिस भी व्यक्ति के बारे में सोच रहे हैं उनकी करंट एनर्जी में क्या है, यूनिवर्स प्लीज गाइड करें। पर्सन की करंट एनर्जी में क्या है, एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज गाइड करें। पर्सन की करंट एनर्जी में क्या है। तो यहाँ पर मैजिशियन का कार्ड आया है। तो ये पर्सन सोचते हैं ना कि ये कभी भी कुछ भी कर सकते हैं, इनमें वो कॉन्फिडेंस है, उनमें वो पावर है जिसकी बलबूते पर ये जब चाहे आपको प्रपोज कर सकते हैं, जब चाहे आपको वो इग्नोर कर सकते हैं, जब चाहे उनका मन करेगा तो वो कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, मतलब अपनी मर्जी चलाना चाहते हैं, ऐसा लगता है। वो वो सोचते हैं कि उनके पास वो सब कुछ है, पावर है, अट्रैक्शन है, मतलब उनको ऐसा लगता है ना कि आप इनके पीछे पागल हैं और आप इनका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे, आप इनसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं, जिसके वजह से भले ये आपको थोड़े दिन के लिए इग्नोर करे या आपसे डिस्टेंस रखे तो भी आपका प्यार कम नहीं होगा। इस तरह की कुछ वाइब्स, इस तरह की कुछ एनर्जी आपके पर्सन की निकल कर आई है। ये एक नंबर का कार्ड है, मैजिशियन, पॉजिटिव एनर्जी है, जहां पर पर्सन बेफिक्र है, इनके पास पावर है, इनके पास कॉन्फिडेंस है, इनके पास विल है, यानी कि वो सोच रहे हैं आपके बारे में, ऐसा नहीं है कि आपको भूल रहे हैं। लेकिन ऐसा भी है ना कि अभी वो ऐसा सोचते हैं कि वो कभी भी आपको प्रपोज कर सकते हैं, अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी चलाना चाहते हैं। इनके हाथ में वो पावर है, इनके हाथ में वो मैजिक है ताकि आपको नचा सके या फिर आपको जब ज़रूरत है उसका उनको कुछ भी नहीं पड़ा है। वो सोचते हैं कि मेरे मन से मैं कभी भी फ़ोन कर सकती हूँ या सकता हूँ, उस टाइप की यहाँ पर वाइब्रेशन आई है। ये मेजर अरकाना का कार्ड है, तो क्लैरिफाई करेंगे। एंजल्स प्लीज़ क्लैरिफाई करें कि मैजिशियन का कार्ड यहाँ पर क्यों आया है, क्या कहना चाहता है मैजिशियन का कार्ड। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें। यहाँ पर कार्ड्स पे कार्ड उल्टे पड़ते जा रहे हैं। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, मैजिशियन का कार्ड क्यों आया है। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, मैजिशियन का कार्ड क्यों आया है। एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें कि मैजिशियन का कार्ड क्यों आया है। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें। तो यहाँ पर आए हैं किंग ऑफ पेंटिकल्स। ऐसा लगता है ये पर्सन बहुत कुछ पाना चाहते हैं और आपकी सिचुएशन ऐसी लगती है कि आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं। तो पर्सन ये चाहते हैं किंग ऑफ पेंटिकल्स, यानी कि सब कुछ हासिल करना चाहते हैं। आपको तो हासिल करना ही चाहते हैं, साथ ही साथ ऐसा लगता है ये पर्सन आ, जैसे कि पैसा इनको कमाना है, गाड़ी, घर, बंगला, सब भी मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में खोए हुए हैं, सब कुछ हासिल करना चाहते हैं। ये आ, बहुत नॉलेजेबल पर्सन हो सकते हैं। ऐसा लगता है ना कि इनके पास ऐसी पावर है कि कुछ भी हासिल कर सकते हैं, तो उसमें से आपको भी ये ऑप्शन समझते हैं। यानी कि जैसी चीज़ें हम खरीदते हैं ना, जैसे कि गाड़ी चाहिए तो मेरे पास पैसा है तो मैं गाड़ी खरीद लूँगा, अगर मेरे पास पैसे हैं तो मैं घर, बंगला कुछ भी खरीद सकता हूँ। तो ये सोचते हैं कि मेरे पास पावर है, सब कुछ है, तो आप कभी भी इनको मिल सकते हैं। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर मुझे दिखाई देती है। ये पर्सन की राशि टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन यानी कि मकर, वृषभ राशि या फिर कन्या राशि हो सकती है। साथ ही साथ कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो यानी कि कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि। ये आपकी एनर्जी यहाँ पर ऐसी है ना कि आप बहुत ज़्यादा सैड है, बहुत ज़्यादा सैड है, इसलिए क्योंकि ये पर्सन आपको इग्नोर कर रहे हैं और आपको क्लैरिटी नहीं दे रहे हैं। मतलब ये क्या चाहते हैं या कब तक इनके मन में क्या बदलाव आएगा उसके बारे में आप सोचते हुए नजर आ रहे हैं। मतलब इनकी तरफ से आपको कुछ ना कुछ एक स्ट्रॉन्ग फैसला, जो भी इनका फैसला है आपको चाहिए, इनके मुंह से आपको सुनना है, ऐसा मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली लगता है, जिसकी वजह से ना आप चिंतित यहाँ पर नजर आ रहे हैं। और ऐसा लगता है ना कि अच्छा वक्त जो आपने गुजारा इस पर्सन के साथ वो भूलकर अभी जो बुरा वक्त आप दोनों के बीच शुरू है उसके ऊपर आपका फोकस यहाँ पर लगता है मुझे। यानी कि अच्छा वक्त आगे भी है और पीछे भी था, लेकिन आप अभी दुखी इसलिए हैं क्योंकि ये पर्सन से नो कांटेक्ट शायद हो सकता है, या पर्सन आपको वक्त नहीं दे रहे हैं, या फिर कुछ भी क्लैरिफाई क्लैरिफिकेशन नहीं दे रहे हैं। आप क्लैरिटी चाहते हैं इस रिश्ते में, मतलब क्या होगा आगे आप जानना चाहते हैं, ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर उठकर आई है। तो यहाँ पर हम क्लैरिफाई करेंगे। एंजल्स प्लीज हमें बताएं कि पर्सन की करंट एनर्जी में और क्या है। एंजल्स प्लीज गाइड करें कि पर्सन की करंट एनर्जी में क्या है, क्या है उनके दिमाग में, दिमाग में क्या चल रहा है, सबकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है, प्लीज एंजल्स बताएं। एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज गाइड करें कि पर्सन के दिमाग में इस वक्त क्या चल रहा है। जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं उनके पार्टनर के दिमाग में क्या चल रहा है। तो क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आ गई। ऐसा लगता है ना ये पर्सन ऐसे सोच रहे हैं कि आप परफेक्ट पार्टनर हैं इनके लिए और आगे जाकर ये आपको प्रपोज कर सकते हैं। अभी इस वक्त शायद नो कांटेक्ट है क्योंकि ये बिंदास है। ये पर्सन ऐसा सोचते हैं कि भला ही, अ, कितना भी देर हो जाए या कितना भी वक्त हो जाए, कितने भी डिफरेंसेस आ जाए, आप इनका साथ नहीं छोड़ेंगे, जिसके वजह से पर्सन मुझे बिंदास दिखाई देते हैं। तो जहाँ पर अगर आपने इनके पीछे पड़ा है, इनको ज़्यादा इम्पोर्टेंस आपने दिया है, तो ये अभी नखरे दिखा रहे हैं, ऐसी कुछ सिचुएशन यहाँ पर है। लेकिन ये पॉजिटिव वे में आपकी तरफ देखते हैं क्योंकि queen of pentacles positive energy है, जहाँ पर ये सोचते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी की आ, राजकुमारी हो सकते हो या राजकुमार हो सकते हो, या फिर आपके साथ ही फ्यूचर देखना चाहते हैं, ग्रोथ और सक्सेस आपके साथ ही देखना चाहते हैं। आप देख सकते हैं दोनों सिमिलर कार्ड्स हैं यहाँ पर। और नेक्स्ट यहाँ पर ऐसा लगता है किंग ऑफ पेंटिकल्स और क्वीन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है, तो ये डिवाइन कनेक्शन भी हो सकता है या फिर जन्मों जन्मों का आपका नाता हो सकता है। भले अभी कुछ भी डिफरेंसेस हैं या कुछ भी आप दोनों में नोक-झोंक है, कुछ भी झगड़े हैं, या फिर आप कुछ चाहते हैं वो आपको नहीं मिल रहा है, या पर्सन ने आपको कुछ ऑप्शंस रखे हैं आपके सामने, आपने उसको शर्त मानी नहीं है, कुछ भी हो सकता है। जैसे कि मेरे लिए इतना टाइम वेट करो या कुछ भी करो, और आप चाहते हैं, आपने इनको समझाने की कोशिश की होगी कि मेरे घर वाले पीछे पड़े हैं, मेरे लिए शादी के लिए रिश्ते आ रहे हैं, तो अभी कुछ फैसला लेना होगा। ऐसी कुछ सिचुएशन मुझे यहाँ पर दिखाई देती है। लेकिन फ्यूचर आप दोनों का मुझे स्ट्रांग दिखाई देता है क्योंकि किंग और क्वीन आ गई तो ये रिश्ता तो जुड़ेगा। लेकिन क्या प्रॉब्लम है, एंजल्स प्लीज बताएं कि ये रिश्ते में प्रॉब्लम क्या है, कब तक हो जाएगा नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन खत्म। एंजल्स प्लीज बताएं, एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज गाइड करें कि क्या प्रॉब्लम है इस कनेक्शन में, इस रिश्ते में क्या प्रॉब्लम है। एंजल्स प्लीज बताएं, एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज बताएं। तो यहाँ पर क्वीन ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है, तो ऐसा लगता है कि इनकी घर में से कोई पर्सन नहीं मान रहा है इस रिश्ते को, हो सकता है, या आपके घर से कोई नाराज है इस रिश्ते के खिलाफ मुझे दिखाई देता है कोई। तो क्वीन ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है जहाँ पर ऐसा लगता है कि एरीज, लियो, सैजिटेरियस के आ, ये पर्सन हो सकते हैं।
सभी राशियां आ गई लगभग यहाँ पर। तो यहाँ पर ऐसा मुझे लगता है कि कोई तो है, एक पर्सन है आप दोनों के बीच जो ये रिश्ते के खिलाफ है, ऐसा मुझे लगता है, जिसने आपके पर्सन को रोक के रखा है। अभी तो ऐसा लग रहा था कि पर्सन के नखरे हो सकते हैं, शायद आपको कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं, लेकिन कमिटमेंट ना देने की वजह यहाँ पर मुझे कोई एनर्जी दिखाई देती है, कोई पर्सन दिखाई देता है जो आप दोनों के बीच में है, जो नामंजूरी है उसकी तरफ से, ऐसा मुझे लगता है। जानने की कोशिश करेंगे। एंजल्स प्लीज बताएं क्वीन ऑफ वैंड्स क्यों आई है एनर्जी यहाँ पर, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है, एंजल्स प्लीज बताएं। एंजल्स यूनिवर्स प्लीज गाइड करें, एंजल्स यूनिवर्स प्लीज गाइड करें, एंजल्स यूनिवर्स प्लीज गाइड करें। तो यहाँ पर जस्टिस आए है, भले कोई भी आपके रिश्ते के खिलाफ जाए, आपका रिश्ता होकर रहेगा, ऐसा यूनिवर्स का कहना है, क्योंकि जस्टिस का कार्ड आया है। तो अगर आपका प्यार सच्चा है या एक दूसरे के लिए आप बने हुए हैं, रिश्ता अगर आपका डिवाइन कनेक्शन है तो ये रिश्ता जुड़ेगा, टूटेगा नहीं। भला कोई भी ये रिश्ते के खिलाफ क्यों ना हो, वो नहीं तोड़ पाएगा या फिर नहीं मन बदल पाएगा आपके पर्सन का। या फिर यहाँ पर ऐसा लगता है ना, एक अच्छा वक्त आएगा जहाँ पर अभी आपकी नाराज़गी मुझे दिखाई देती है, यहाँ पर सैडनेस आपकी एनर्जी में दिखाई देता है मुझे, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आप इस रिश्ते के बारे में और कोई रिश्ते के खिलाफ है, शायद आपको पता भी होगा इनकी, शायद अगर कोई लेडी फिगर अगर है तो वो उनकी मदर हो सकती है, बड़ी सिस्टर हो सकती है, आ, या फिर ऐसा हो सकता है कि ऐसी कोई लेडी फिगर पर्सन के घर में जो अपनी बेटी या अपने रिलेटिव को इनसे शादी करवाना चाहती हैं, ये लेडी फिगर या फेमिनिन एनर्जी हो सकती है, कोई पर्सन भी हो सकते हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि जस्टिस होगा, आपने अगर इंतज़ार किया है तो यहाँ पर फेवर में आपके ही रिश्ता होगा, मतलब आपके फेवर में जैसा आप चाहते हैं, इस पर्सन से रिश्ता चाहते हैं, तो यूनिवर्स ये कहता है कि इसी पर्सन के साथ आपका रिश्ता होगा। मतलब ये आपके लिए कंफर्मेशन आ गया है, जस्टिस का पॉजिटिव कार्ड आया है जहाँ पर फैसला आपके हिस्से में ही होगा, यानी कि जो भी आपने इंतज़ार किया है वो वेस्ट नहीं जाएगा। एक अच्छा वक्त आप दोनों के बीच शुरू हो सकता है, या फिर ये कनेक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है आने वाले दिनों में, ऐसा मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर दिखाई देता है। तो चलिए जानते हैं कि जस्टिस की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है। एंजल्स प्लीज़ बताएं कि जस्टिस की एनर्जी क्यों आई है। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें, यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें, आर्कएंजल माइकल प्लीज़ हेल्प करें कि जस्टिस की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है, क्या कहना चाहती है जस्टिस की एनर्जी। यहाँ पर कुछ कार्ड्स गिरे हैं, वो कार्ड्स हम लेंगे और पता करने की कोशिश करें। एंजल्स प्लीज़ बताएं कि जस्टिस की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है।
एंजल्स प्लीज़ बताएं कि जस्टिस की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है। तो यहाँ पर भी हम कार्ड लेंगे, पहले ये क्लैरिफाई करेंगे। यहाँ पर आए हैं फोर ऑफ पेंटिकल्स, नेक्स्ट यहाँ पर आए हैं स्टार, नेक्स्ट यहाँ पर आया है टू ऑफ कप्स। बहुत ही अच्छी एनर्जी यहाँ पर आई है। ऐसा लगता है आपका कनेक्शन होकर रहेगा, भले कोई भी कितनी भी रोकने की कोशिश करे या आपको अलग करने की कोशिश करे, या अभी आपके बीच अच्छा वक्त नहीं है, आपको लगता है कि रिलेशनशिप ख़त्म हो गया, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। अच्छा वक्त या फिर न्यू बिगनिंग यहाँ पर आप कह सकते हैं, बहुत ही अच्छा वक्त, क्योंकि यहाँ पर ऐसा लगता है कि जितनी फीलिंग्स आपकी हैं उतनी आपके पार्टनर की मुझे दिखाई देती है यहाँ पर फीलिंग्स। टू ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर आई है, कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो हो सकती है। यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि अभी आ, सब कुछ बैलेंस में आ रहा है। स्टार की एनर्जी बैलेंस को दर्शाता है, यानी कि अभी आपका नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन था या सडनली ये पर्सन आपसे दूरियां रखने लगे किसी भी वजह से, किसी पर्सन की वजह से या कोई भी दूसरी वजह हो सकती है जो शायद ये पर्सन ने आपसे सीक्रेट रखा है, ऐसा मुझे लगता है। यहाँ पर फोर ऑफ पेंटिकल्स ये दर्शाता है कि सीक्रेट है कुछ भी जो आपको बताने से डरते हैं पर्सन। यहाँ पर मैजिशियन का कार्ड भी यही कहता है, सीक्रेट है कुछ तो जो आपको बताने से डरते हैं पर्सन, शायद आपका दिल टूट जाए या आपको तकलीफ में नहीं दे सक देख सकते हैं पर्सन, या फिर आपको दुख नहीं देना चाहते क्योंकि इनको पता है कि आपने इनके लिए बहुत कुछ किया है, तो ये रिश्ता आपके साथ ही करना चाहते हैं। लेकिन ऐसी कुछ उनकी फैमिली के अंदर की पर्सनल चीज़ें हैं जो शायद आपके साथ शेयर नहीं की है, लेकिन क्योंकि ये डिवाइन कनेक्शन हो सकता है तो आप वो महसूस कर सकते हैं। मतलब पर्सन के स्वभाव से या उसकी बात करने के तरीके से आप बहुत कुछ पता कर सकते हैं कि ये पर्सन के घर वाले शायद नहीं मान रहे हैं, आपके पर्सन शायद आपके उनका चेहरा पढ़ लेते हैं कि वो नाराज़ है, आवाज़ से शायद आपको पता चलता है कि ये किसी से डरते हैं या किसी को नाराज़ नहीं करना चाहते, ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर है। लेकिन ये रिश्ता बैलेंस में आ रहा है, मतलब ये रिश्ता होकर रहेगा, डिवाइन कनेक्शन, सोलमेट कनेक्शन, ऐसा मुझे लगता है। ये पर्सन ने आपको दिल में रखा है, दिल में जगह दी है और ये निभाएंगे रिश्ता, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। तो एंजल्स प्लीज़ बताएं स्टार की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है। एंजल्स प्लीज़ बताएं स्टार की एनर्जी यहाँ पर क्या बताना चाहते हैं। एंजल्स प्लीज़ बताएं कि स्टार की एनर्जी यहाँ पर क्या बताना चाहती है, स्टार की एनर्जी यहाँ पर क्यों आई है। एंजल्स प्लीज़ बताएं, यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें।
थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी आई है, तो शायद कोई तो है जो रोक रहा था इस पर्सन को आपकी तरफ आने से, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि यहाँ पर पर्सन का दिल टूटा है। यहाँ पर ऊपर फाइव ऑफ कप्स और नीचे थ्री ऑफ स्वॉर्ड, जिसमें पेन दिखाई देता है, इमोशनल पेन, दिल टूटा हुआ इंसान यहाँ पर महसूस हो रहा है मुझे, या फिर किसी को चोट पहुंची है और जो फीलिंग्स एक्सप्रेस भी नहीं कर सकता। ऐसी हालत कुछ आपके पर्सन की है कि वो अंदर ही सफरिंग जो है ना, वो महसूस अंदर ही अंदर कर रहे हैं या फिर खुद वो सहन कर रहे हैं, आपके साथ शेयर नहीं कर रहे वो चीज़ें। खुद को तकलीफ में डाल दिया इस पर्सन ने आपके वजह से। मतलब आपको खुश देखना चाहते हैं, आपको ये सब चीज़ें नहीं बताना चाहते कि कोई इनके घर के आ, सदस्य इनके इस रिश्ते के खिलाफ है या, आ, या फिर ये रिश्ते को नहीं अपनाना चाहते, क्योंकि आपको तकलीफ हो जाएगी ये सुनकर। इसके लिए शायद ये पर्सन खुद ही सफ़र करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। तो और भी चेकआउट करेंगे कि क्या पर्सन की हालत है इस वक्त। प्लीज़ एंजल्स और यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें कि पर्सन की करंट एनर्जी में और क्या है, क्या होगा उनका नेक्स्ट एक्शन, जानने की कोशिश करेंगे। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें। पेज ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी है, जहाँ पर ऐसा लगता है कि इनका थॉट प्रोसेस में तो आप ही है, यानी कि आपके बारे में सोचना, आपके बारे में सब कुछ इनको ख्याल है हर एक चीज़ का, या फिर जो भी इन्होंने बोला है कमिटमेंट आपको नहीं दिया, लेकिन आपके साथ रिश्ते में तो थे ये पर्सन, तो वो आपको धोखा नहीं देना चाहते, इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते हैं, निभाना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर आई है जहाँ पर ये पर्सन एक न्यू बिगनिंग भी चाहते हैं आपके साथ, एक हैप्पी फैमिली चाहते हैं और आपको अपनाना चाहते हैं, ऐसा मुझे लगता है। पेज ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी यानी कि उतने भी मैच्योर नहीं है आपके पर्सन, कम उम्र वाले हो सकते हैं, ऐसी एनर्जी, बहुत ही यंग और एनर्जेटिक पर्सन हो सकते हैं, मतलब बिल्कुल शादी के उम्र के पर्सन हो सकते हैं, जैसे कि 25 टू 30। नीचे एक कार्ड गिरा था जो है क्वीन ऑफ कप्स था। ऐसा लगता है ना कि ये पर्सन आपको लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनल भी है और आपके बारे में सोचते हुए नजर आ रहे हैं, दिल से चाहते हैं कि ये रिश्ता हो, ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर उठकर आई है। तो अगर हम देखेंगे यहाँ पर किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, बॉटम ऑफ द डेक, वो भी लेंगे हम। तो अभी इनका ऐसा फैसला होगा ना कि, अ, मतलब आपकी तरफ ही होगा, आपका इंतज़ार ख़त्म होने वाला है और ये रिश्ता कायम करने वाले हैं आपके पर्सन। आ, अभी तक आपने मेहनत बहुत कुछ की है इस रिश्ते में, आपने वेट किया, इंतज़ार किया इस पर्सन का, और ये पर्सन भी आपको दिल से चाहते हैं। क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी आपके साथ फैमिली चाहते हैं, आपको लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनल है, आपके बारे में सोचना या फिर इनका दिल पिघल जाता है, फीलिंग्स बहुत ज़्यादा है आपको लेकर। आ, तो ऐसी कुछ फीलिंग्स है ना जहाँ पर ये पर्सन आपके बिना नहीं जी सकते या फिर आपके बिना और किसी से शादी नहीं करना चाहते। जस्टिस का कार्ड यहाँ पर ऐसा कहता है कि ये सीना ठोक कर कहेंगे कि आपको, अम, अपने जो भी पर्सन इस रिश्ते के खिलाफ है उसको कह सकते हैं कि नहीं, मैं अपनी मर्जी से शादी करूंगा या करूंगी। इस टाइप की वाइब्रेशन यहाँ पर है, जहाँ पर ये पर्सन कॉन्फिडेंस में आएंगे, अपनी दिल की बात रख सकेंगे। अभी तक अगर घबरा रहे थे बताने से या कुछ भी, आ, तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि पर्सन अभी बताएंगे, आ, कोई भी हो या उसके सर्कमस्टांसेस कुछ भी हो या बाद में उसके अंजाम कुछ भी हो, वो नहीं डरेंगे। सीधा सीधा जो भी पर्सन इसको रोकेंगे उसके मुंह पर ये बोल सकते हैं कि मेरा ऑलरेडी कोई जिसको मैं पसंद करता हूँ उससे मैं शादी करना चाहती हूँ या चाहता हूँ, ऐसी कुछ वाइब्रेशन यहाँ पर है। तो ये पर्सन ना ऐसा लगता है ना आपके रिश्ते में मैजिशियन का कार्ड आया है, जस्टिस का कार्ड आया है, उसके बाद स्टार का कार्ड आया है और ये सभी कार्ड्स मेजर अरकाना से हैं जो पावरफुल एनर्जी पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं मेजर अरकाना से, कोई नेगेटिव कार्ड नहीं आया है। इसका मतलब कि ये रिश्ता होकर रहेगा। पॉजिटिव एनर्जी यूनिवर्स आपको भेज रहे हैं, पॉजिटिव वाइब्स कि ये रिश्ता होकर रहेगा। ऐसा कुछ ना कुछ अचानक होगा कि रिश्ता जुड़ जाएगा। अगर आपने सोचा भी नहीं या फिर आप मायूस हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि क्या होगा आगे इस रिश्ते में, तो ये रिश्ता जुड़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर टू ऑफ कप्स की एनर्जी जहाँ पर दोनों मिल रहे हैं और शेयर कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी एक दूसरे के साथ, यानी कि एक दूसरे के साथ ही आगे बढ़ना चाहते हैं। और ये रिश्ते में ना सच्चा प्यार मुझे दिखाई देता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ फिजिकल अट्रैक्शन है, यानी सुंदरता से आकर्षित नहीं है आपके पर्सन। आपको जैसा आपका स्वभाव है वो उसको वो पसंद करते हैं। आपका स्वभाव या फिर आपका बात करने का तरीका, ये सब कुछ, आपका विजडम नॉलेज होगा आपके पास, आ, आप फैमिली को संभाल सकते हैं। आपका स्वभाव बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है पर्सन को, यानी कि ओवरऑल आपको पसंद करता है। ऐसा नहीं कि बाहरी सुंदरता देखकर आपके साथ रिश्ता जुड़ा है, ऐसा नहीं है। ये पर्सन जैसे भी आप हैं ना वैसे आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। ऐसी एनर्जी यहाँ पर आई है। तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि जल्द ही आप दोनों में रिश्ता पक्का हो सकता है। आपके सपने जो जैसे कि थम सा गया था वक्त, वो फिर से पॉजिटिव एनर्जी, पॉजिटिव वाइब्रेशन आपकी ज़िंदगी में आते हुए मुझे नजर आ रहा है। तो आज की रीडिंग में इतना ही। क्लेम कीजिए इस पॉजिटिव एनर्जी को। अगर ये वीडियो आपके साथ रेजोनेट किया है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.